Hello and welcome back to another video of electric charges and fields तो आजे नो आपनो lecture number 3 जो हवे तमने याद होए तो आगणना lecture मा आपड़े जोएलू Coulomb's law, एनो vector form अने एना अमुक examples तो आजे हवे आपड़े जोएए Principle of Superposition और in other words जे तमारी NCAT मा आपेलू छेते The forces between multiple charges बोथ topics are same तो इनों statement समझता पहला एक example लई है सपोज मारी पासे एक charge छे Q0 हवे बीजो charge मारी पासे छे Q1 तो Q1 ना लिदे Q0 पर कोई force लाग से सपोज force experienced by Q0 due to Q1 is 3N ज़स सपोज horizontal अने 3N हवे आ charge ने बुली जाओ मारी पास एक थर्ड चार्ज छे and that is A Q2 तो जब में किदू आ charge ने बुली जाओ ता force ने पन बुली जाओ आनो तो आ Q2 ना लिदे Q0 पर जे force लागे ते छे सपोज 4N फरी थी Q1 ना लिदे Q0 पर जे force लागे ते छे 3N Q2 ना लिदे जे force लागे ते छे 4N तो प्रिंसिपल अब सुपर पूजिशन चूँके कि बे चार्जी स्वच्चे जे force होई ए त्री जा कोई charge ना काराणे अफेक्ट थाई नई फरी थी बे चार्जी स्वच्चे जे काई पन force होई ए त्री जा चार्जी नी प्रिंस थी अफेक्ट थाई नई इटले के 1 ना काराणे Q0 पर जे चार्ज होई तो ते 3N अतों तो हवे जो होँ या Q2 मुको तो आ फोर्स मा कोई फर्क आवे नई ए 3N नो 3N अज रहे Otherwise Q2 ना काराणे Q0 पर जे चार्ज होँ तो ते 4N हतों तो Q1 ना काराणे आ 4N मा पन कोई फर्क आवे नई ए 4N नो 4N अज रहे तो फर्क क्या आवे नेट चार्ज एक्स्पिरियंस बाई Q0 मा फरी थी इंडिविजुल फोर्स इस अफेट थाशे नई पन Q0 पर जे नेट फोर्स लागे एना पर असर्थ हाशे तो नेट फोर्स आपड़े क्यों ते कैलकुलेट करवानो तो एक फोर्स चे आ रहे ते 3N एक फोर्स चे वर्टीकली अपवड 4N तो बनने वाचे एंगल केटलो 90 तो हवे रिजल्टेंट केटलो हाशे 5N हाशे तो Q0 पर नेट फोर्स केटलो लागे 5N तो आपड़े सू करियो बनने फोर्स नो वेक्टर सम करियो तो हवे जो आव आटने मारे स्टेटमेंट मा लगवी होई तो आई केन राइट the force on any charge due to a number of other charges is the vector sum of all the forces on that charge due to the other charges and the individual forces are unaffected due to the presence of other charges तो फरिथी नेट फोर्स केरते फाइंड करवानो तो बद्दाना इंडिविजल फोर्स फाइंड करी लेवाना आ केस मा कैयो 3N औने 4N और याना सू करवानो vector summation अने इंडिविजल फोर्स जे छे ते केवार रहे से unaffected clear तो हवे another example suppose आपड़ी पासे छे the system of N charges हमनी charges N charges तो suppose आ थे ग्यो Q1 suppose here Q2 Q3 Q4 एविज रिते QN N charges छे 1, 2, 3, 4, 5, 2, N and I want to find the net force experienced by Q1 मारे सू find करवू छे Q1 पर लागतू net force अने सपोस बद्दा चार्जिस लाइक चार्जिस छे तो बद्दा वचे था से repulsion तो Q2 Q1 ने कही direction मा force लगा उसे तो धक्को मार छे क्या एना थी अवे तो दिस वन विल बिकम force on 1 due to 2 similarly Q3 Q1 ने अहिया क्या धक्को मार छे that will be F1 3 similarly F1 4 will be here force on 1 due to 4 तो आ फोर जेशे F1 ने क्या दूर नी तरफ दक्को मार छे and similarly QN will repel the Q1 in this direction तो आपने मली गया total N-1 forces see total forces N नहीं होई total charges N छे ए N charges माते एक्तो थे गया आपनो Q1 तो बज्या केटला N-1 तो आपने N-1 force मली गया तो हवे जो मारे net force find करवा होई 1 पर तो I will call it F1 vector that will be equal to F12 plus F13 plus F14 plus dot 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 upto F1N individual forces केटला से F12 F13 F14 F15 upto F1N अब बद्दा individual forces नो vector sum करीश तो I will get the net force experienced by Q1 अने बिजी एक वाद अहिया आपड़े बद्दा charges थे केवा consider करया थे like charges सपोस Q3 थे unlike charge तो F13 दूर नहीं होत एना towards Q3 पन end मा तो आपड़े सू करवानू vector summation अच करवानू बाकी के फरक पडशे नहीं तो as of now आपड़े ने like charges consider करीशू और आ force ने consider करशू forget about this one तो F1 is equal to F12 plus F13 plus F14 upto F1N where F12 हवे जो तमने Coulombs लावनू vector form याद होई तो यह है तू K Q1 Q2 upon R12 square into R12 unit vector similarly F13 is equal to K Q1 Q3 upon R13 square into R13 cap similarly F1N will be equal to K Q1 QN upon R1N into R1N unit vector तब बदीज values ने आपने substitute करीचू अहिया तो we will get F1 vector is equal to K Q1 Q2 upon R12 square R12 unit vector plus K Q1 Q3 upon R13 square R13 unit vector plus K Q1 QN upon R1N square R1N unit vector and unit vector अने आने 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 एक जटम मा लखू हो है तो समेशन नी मेथड थी तो I can write K Q1 summation of I and I will go from 2 to N not from 1 to N okay I is equal to 2 to I is equal to N QI upon R1 I square R1 I unit vector तो आने थे ede क्यो net force experienced by charge 1 तो confusion छैने तो आने confusion ने दूर करवा माटे NCRT ना बे examples लहिए थोड़ी clarity आवचे पची नीट ने जेडेबली वक्ते तो आपड़े बो बदा example लहाना चे पड़ा त्यारे आपड़े बे examples लहिए तो example number 1.6 Consider three charges Q1, Q2, Q3 each equal to Q at the vertices of the equilateral triangle of side L What is the force on the charge Q placed at the centroid of the triangle as shown in the figure तो आथ है के figure जी आपड़े consider करवानी छे equilateral triangle छे, side केटली L, L, L एना vertices छे A, B, और C एना vertices पर charge मुखे लो छे Q1, Q2, Q3 and one more thing is given that Q1 is equal to Q2 is equal to Q3 and that is equal to Q it means three charges identical छे हवे एक charge capital Q आपड़े place करेओ क्या centroid उपर तो हवे centroid उपर मुखे ला charge पर find करवानू छेके net force केटलो लागे तो पहला तो individual forces find करवाना तो जारे पन multiple charges आपेला होई तो पहला आपड़े सु find करवानू individual forces अन्य पच्छी यहनो vector summation लेवानू तो पहला आपड़े find करिये individual forces तो force experience by capital Q due to Q1 will be away and this one downward let us call it F1 vector magnitude आपड़े पच्छी जोईचू as of now direction will be downward पच्छी force experience by capital Q due to Q2 that will be in this direction and let us call it F2 vector and similarly force experience by Q due to Q3 will be somewhere here F3 vector हावे net force जे हाशे यह तरने forces नो vector summation हाशे तो net force find करों माटे F will be equal to F1 vector plus F2 vector plus F3 vector तो हवे जों centroid ने point O कई दो centroid नू नाम सूच है point O तो AO will be equal to BO will be equal to CO थाशे अने जो equilateral triangle होई तो अनी value केटली मलशे that will be L upon root 3 याच्छे standard 9 equilateral triangle मां centroid नू vertex ती distance केटलू होई L by root 3 जा L सूच है side नी length तो हवे चालो individual forces आपड़े find करिये तो F1 will be equal to K Q Q upon L by root 3 whole square and that is equal to 3 K Q Q upon L square L by root 3 नो square केटलो थाई L square by 3 तो denominator नो denominator जैसे numerator मां so you will get 3 K Q by L square हवे जो F2 पन अतलो थावानो के नी so that will also be 3 K Q Q by L square and F3 will also be equal to 3 K Q Q by L square तो 3 ना magnitude के बाद आचे exactly equal magnitudes are identical but directions are different हवे बीजी वाद कोई पन बे forces बच्चे angle केटलो बन चे 180 degree because one full circle is of 360 degree अने आ 360 degree ना 3 equal partition देखाई तमने एटले के angle between any two forces will be equal to 120 degree तो आने solve करवाँ माटे आपड़े एक trick लगाविए तो आमा थी कोई पन एक force ने भूली जाओ फरी थी कोई पन एक force ने भूली जाओ तो as of now let us forget F1 तो आपड़ी पासे बे forces माध्या F2 and F3 तो आपड़े आ equation माँ पेलला F2 plus F3 find कर लई है पच्छी आने F1 माँ add करी दाई शू तो we know that F2 vector no magnitude is equal to F3 vector no magnitude and let us call that is equal to some F magnitude बने ना के वाँ छे आने आपड़े consider करियू F बनने वाच्छे angle केटलो छे theta that is 120 degree तो F2 F2 plus F3 vector addition ना magnitude जो मारे find कर वो है it will be equal to under root F2 magnitude square F2 ना magnitude केटलो F तो F square plus F3 ना magnitude square that is also F बनने ना magnitude के वाच्छे F plus 2 F2 ना magnitude into F3 ना magnitude that is again F into F and cos theta theta केटलो 120 degree तो that will be equal to 2 F2 plus 2 F2 into cos 120 केटलो दाए minus 1 by 2 तो 2 to cancel we have we have 2 F square minus F square and that is root of F square and that is equal to F itself and what is F magnitude of individual forces तो हवे मने M को के F2 plus F3 नी direction कही आशे so F2 plus F3 नी direction आशे angle नो bisector आवो कही which will be directed towards A देखाई छे आख़ो एंगल केटलो हा तो 120 बनने ना magnitude same होई तो resultant vector के वो होई bisector तो आएंगल थाशे 60 अने आएंगल पन थाशे 60 तो एनी direction के आशे directly towards A आ लाइनने जो तमें extend करो आगळ तो यह A माती पास थाई तो हवे जो आ हाँ तो आपड़ो charge capital Q F2 plus F3 which is directed upward F2 vector plus F3 vector हवे F2 F3 draw करवानी जरूर नहीं बनने आनू resultant आपड़े already draw करी दीदू अने F1 vector was directed downward magnitude के तलू आनू magnitude हातू 3 K small Q capital Q upon L square आनू magnitude पन के तलू छे F अच अने F के तलू आपड़े consider करेलू 3 K Q capital Q upon L square एटले के बनने ना magnitude के बाच है same बनने नी direction के विच है exactly opposite to each other तो net force के तलू था छे 0 तो हवे आपड़े लखवानू के since F2 plus F3 is directed towards A F1 is directed away from A and both are equal in magnitudes therefore we can write F1 vector plus F2 vector plus F3 vector is equal to 0 and therefore vector F is equal to 0 what is vector F net force experienced by the charge at centroid तो हवे आपड़े आपना कोई problems आवे तो एक shortcut trick आपू तो suppose we have two vectors vector A and vector B and the angle between them is suppose theta हजू एक वात छे magnitude of A is same as magnitude of B आप ट्रिक क्यारे यूसफूल थाशे जारे magnitude बने ना के वा होई same फरी थी we have two vectors A and B angle between them is theta and most important thing के बने ना magnitude के वा छे same and that is equal to suppose some x बने ना magnitude के ला छे x x तो if theta is equal to 0 degree theta 0 means B and A both are parallel to each other direction बने नहीं के वी same तो जो बने नहीं direction same होई अन्य magnitude of A plus B आपड़े फाइन करू होई जो simply you can add A and B तो magnitude of A plus B will be equal to 2 times x बने ना magnitude के वाद ये simply add थाई जाए if theta is equal to 60 degree A plus B is equal to root 3 times x पचि if theta is equal to 90 degree तो mode of A plus B is equal to root 2 times x आप x root नी बाहर छे अंदर नती root 3 times x and root 2 times x okay x नो root नती if theta is equal to 120 degree mode A plus B is equal to x itself अपड़े previous problem मा जो है लू F2 plus F3 mode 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 x z which is the magnitude of any of them which is the magnitude of any of them तो homework मा आ 4 prove करवाना छे करीत करीत प्रूव करशो जब previous problem मा आपड़े F2 plus F3 find करेलूने ए भी जरीत ही यह आपणे प्रूव करवाना छे आट्री डीटेल आपेली छे जो ठीटा 0 होई तो 2x prove करो ठीटा 60 होई तो root 3x prove करो जो ठीटा 90 होई तो root 2x prove करो अन्य जो ठीटा 120 होई x prove करो हींट आपी दो magnitude of vector a plus vector b is equal to under root a square plus b square plus 2ab cos theta अन्य हजी एक वाद जे तमारे prove करवानी नथी जो आनो resultant vector draw करो तो यह के वो होई बनने vector ने bisector for example जो आ case होई तो resultant vector क्या हाँ से बनने ना mid मा तो resultant नू कोई पन vector साथे angle के तलू बन से theta by 2 and theta by 2 so for example in this one angle will be 30-30 in this one 45-45 and in this one angle will be 60 degree and 60 degree so next topic is electric field a very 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 important topic future मा पन तमें बहुँ बधिवकतानी use करवाना छो अने तमारा माटे अत्यारे एकदम fresh अने नवो topic छे अने बीजी वाद future माँ magnetic field पन भणशू पन त्यारे आनू अटलू detail मा discussion करशू नहीं अ त्यारे एकदम basic अने detail मा electric field discussion करवानू छे तो पूरू ध्यान आपीने समझ्यो fields मा 2 definitions आवसे एक electric field अने बीजी electric field intensity फरी थी electric field अने intensity of electric field बन्यनी definition के भी ऐसे अलग-अलग अने इमां confuse करता नहीं तो पेला जो ये कि field ने आपनने शू जरूर पड़ी तो सपोस मारी पास है एक charge छाहिए Q अने अहिए point छे जो हूँ एक charge मुख कू small q तो small q पर capital q कोई force लगा उसे and that will be k q q by r square what is r? r is the separation between them तो हवे small q capital q ना कोई physical contact मा छे नहीं अने busy बाद सपोस हूँ यह एक दिवाल बना वी ने बने ने एक भी जाती धाके दो एटले के small q capital q ने ना जोई शके capital q small q ने ना जोई शके तो उसू force लाग से हाँ देखा ही नहीं तो पन force लाग से खरो तो आउँ कई रित पॉसिबल बने कि without contact यहां कोई force छे तो अहीं यहां charge एक कोई direct force लगा उतो न थी फरी थी charge directly force लगा उतो न थी चार्ज शू करें एक electric field बनावें अन्य electric field एए small q charge उपर force लगाउशे फरी थी charge q एट direct small q पर force लगाउतो न थी charge q एए आ point पर कोई field बनावी अन्य ए field small q charge पर force लगाउशे एटला माट एक mediator तरीके आपड़े field ने define कर भी पड़ी तो फरी थी थोड़ू वधारे detail बाजोईए कि what is field तो जो मारी पास से कोई charge होई क्यूँ तो इन्य आसपास माँ एक field बनावशे एना surrounding माई सू करसे एक field बनावशे एक field माँ q2 तो कोना पर वधारे force लाग से q उपर y because it is inversely proportional to r square तो अलग-अलग point पर force अलग-अलग छे field तो यह कच छे तो हवे आपड़े field नी intensity define कर भी पड़े कि आ point पर field नी intensity का एक वधार है होशे आ point पर field नी intensity का एक ओची होशे तो आपड़े q बीजो एक point a empty point अगेन आ a कोई charge न थी अहीं आपड़े अलग-अलग charge न मूखी ने आगड discussion कर सूँ तो फरी थी एक charge capital q एक empty point a अन्य separation छे r अन्य जो position vector लईए तो a थे जैसे r vector कौना position vector कौना respect मा तो position vector of a with respect to point q याचे ने तो हवे जो याँ हूँ एक कूलम charge मूखो फरी थी मैं कितलो को charge मूखी हो एक कूलम तो एना पर force कितलो था से so f1 vector will be k q 1 upon r square अन्य r unit vector हवे याँ एक ने हटा विने 2 कूलम charge मूखो तो f2 कितलो था से f2 k q 2 upon r square अन्य unit vector 2 हटा विने 3 कूलम मूखो तो k q 3 upon r square r unit vector एवी रिते हूँ कोई general charge मूखो q तो मने सू मड़े f q is k q q upon r square अन्य unit vector तो आप बद्दा मा common सूँ छे common is k q by r square into unit vector हवे सपोस k q by r square r unit vector is equal to some quantity x अपड़े कंसिडर करे लिदू कि k q by r square r cap एको ना equal छे x ना equal तो हवे आने हूं लखी शको कि 1 times x I can write this one is 2x this one is 3x and similarly this one is qx इतले के जो आपड़े q ना surrounding मा अलग-अलग point पर आपड़े x define करी लई है पची जो आपड़े point पर force find करवा होई तो त्यां आपड़े खाली ये चार्ज ने x साते multiply करी ने आपड़े डायरेक्ट लियाना पर लागतो force find करी शकाए तो आए x एक्स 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 एलेक्ट्रिक फिल्ड इंतेंसिटी तो इंतेंसिटी ओप इलेक्रिक फिल्स हूं था से e c vector is equal to k q by r square and r unit vector what is capital q के जेनी electric field आपड़े define करे ली शे ते एटले के जो हो यूँँ आ field मा कोई charge मुकू small q तो एना आपर force केतलो लाग्से So now we know f is equal to q times e because e आपड़े अलिडिड करी थी थी एमा आपले simply multiply करवानू क्यू थी तो हवे आपड़े जोई लिए some important points about electric field So we know F is equal to QE हवे जो अग Q 1 कुलम होई तो जो Q is equal to 1 कुलम If Q is equal to 1 कुलम तो F is equal to simply E थाई जाई If Q is equal to 1 कुलम तो F will be same as E तो हवे जो intensity of electric field मारे define कर भी होई तो I can say The force experienced by a unit positive charge What is Q is equal to 1 कुलम Unit positive charge Unit means magnitude should be 1 तो 1 कुलम चार्ज जो काई पन force experience करे HNO electric field आवा नी तो intensity of electric field is The force experienced by unit positive charge तो आपड़े कोई पन पॉइंट पर electric field find गर भी होई तो आपड़े सु करवानू तिया आप 1 कुलम चार्ज मुकी देवानू हवे एक charge पर जे काई पन force लागे H जी थसे एनी electric field पन जो हवे 1 कुलम चार्ज नो होई तो आपड़े एक example मा जोहलू क्यो 1 कुलम चार्ज अप्टेइन करवो अटली easy वाथ न थी 198 years लागता ता आज चे So 1 कुलम चार्ज is very difficult to have तो आपड़े शू करवानू एक random charge ले ले ये Q Q is equal to Q कोई पन random charge आपड़े ले लिदो पच्छी सपोज आ point पर मारे field फाइंड करवी चे अगें point is A अन्ने आज़ पास मा क्या कि charge असे capital Q जेननी आपड़े tension ले वानू न थी आवे आपड़े field साथे मतलब छे एनना पर आपड़े हाँ charge मुक्यों कयो small Q हवे एननी पर कयो force लाग्यों ये आपड़े जोवानू पेलला तो suppose force is F तो E is equal to that force F upon Q आई equation जोवो F is equal to QE so E is equal to F upon Q तो electric field आपड़े करी ते मड़े एक point पर आपड़े चार्ज मुक्य देवानू एननो force find करी लेवानू अनि एनने charge थी शू करवानू divide करी देवानू तो आ केस माँ आपड़े पासे बे चार्ज अत्ता एक प्लस Q अन्ने बी जो small Q plus Q ए सोव काम करीू field ने generate करी अनि small Q थी आपड़े शू करीू field ने measure करी तो आज फिल्ड जनरेट करे शे NAKY source charge अनि जे आपड़े field टेस्ट करवा माटे यूज करी शीए NAKY test charge फरिती what is source charge कि जे field ने generate करे what is test charge कि जेने आपड़े field measure करवा माटे use करी है तो शू small Q फिल्ड ने generate ना करी शके Yes, it can generate पड़े अपड़े अत्यारे any field ने टेंशन लेवानू नथी आपड़े यहने खाली measure करवा माटे use करी शीए हवे बिजो सवाल है शे कि जो टेस्ट charge ने आईया मूको तो एया capital Q ने पन रिपेल करशे अने शू थासे जो capital Q पन भागवा मंडे तो तो हाँ that is possible कि तम्हें small Q चार्ज मूको और capital Q रिपेल्शन ना लिदे दूर भागवा मंडे तो यह उन ना थवा देवू होई तो आपड़े शू करवानू small Q चार्ज ने एतलो नानो लेवानू कि यह नो force negligible थाए 0 ना था वो जो 0 था से तो तम्हें आप force मेजर करी शक्षो नहीं पन यह force एतलो negligible होई कि ते capital Q ने हला भी शके नहीं तो आज equation ने थोड़ू वदारे accurately लखे तो E is equal to again F by Q पन this time Q is very small so limit Q tends to 0 Q should not be equal to 0 it should tend to 0 so E is equal to limit Q tends to 0 F upon Q so this was point number 1 फरी थी point number 1 मा आपड़े सुझो जो यू पहला तो definition of intensity of electric field the force experienced by unit positive charge बीजी बात कि unit positive charge obtained कर वो easy न थी तो आपड़े सुझो करी यू एक random charge ले ली तो nano एना पर लागतू force आपड़े measure करी ली थू और ये force ने जे charge ली थो होतो ये ना थी divide करी थी थी थो तो आपने मली गए electric field पची ए random charge ली थो ए पन एटलो मोटो ना हो जो ये के Q charge ने affect करे तो random charge ने पन आपड़े के वो ली थो 10 to 0, nearly equal to 0 तो आथ है यो आपड़ो point number 1 हावे point number 2 तो आ equation जोईने आपने प्राइम फीशी एव लागे के E is inversely proportional to Q देखाई छे पन एव नथी E is not inversely proportional to Q E is independent of small q again E is independent of small q again E is independent of small q क्यें? विकाज force जे छे ते directly proportional to Q छे राइट what is force? k q small q upon r square तो f is directly proportional to q तो जो तम्हे q ने increase करो तो f इंक्रिस थाई जे जो q ने decrease करो तो f दिक्रिस थाई जे पन overall आप ratio जे छे ते के वो रही constant So E is independent of q तो f मा भी जूशों बद्यू unit vector r अने r square बद्ता हाता चलो equation लगिए तो E is equal to k q by r square अने r cap vector r ना form मा जो लखू होई तो I can write k q by r cube अने r unit vector तो E कोना पर depend करे? r पर depend करे? तो हाँ small q पर depend करे? तो no तो E is independent of small q बट इट depends upon the position एटले के जो A होई capital Q चाज तो A point उपर r काई का लगाशे let us call it r1 A point उपर पर पर r लगाशे let us call it r2 तो जो तमें r change करो तो E change थाई बीजी वाज हवे जो उँँ E नू magnitude लईलो तो magnitude of E is equal to k q by r square simply अन्य हवे जो r fix करो तो E नू magnitude fix थाई जैसे तो directions can be different अगें एक circle लईए एना center पर मुखी है capital Q charge तो हवे circle ना बद्दा ज पॉइंट नू distance के हो अशे q थी? same तो जो distance same होई तो magnitude के हो अशे? same पन directions will be different आ पॉइंट पर direction will be somewhere here आ पॉइंट पर direction will be somewhere here अन्य जो circle ना परला sphere लईलो तो तो पन same case directions will be different and magnitudes will be same बिकुँज sphere ना पन बद्दा पॉइंट capital Q थी same distance पर आशे तो आ थाईगियो point number 2 फरी थी what is point number 2 कि E is independent of q but E depends upon r vector अन्य जो magnitude नी वाज करिये तो ए डिस्टन्स पर depend करें जो distance same होई तो electric field ना magnitudes के वाह से same हवे point number 3 कि for positive charge electric field is radially outwards again for positive charge electric field is radially outward and for negative charge electric field is radially inwards सू मतलब आनो तो जो ये positive charge means चाहूं source charge ने plus q लह लो अब ए ए लेक्रिक फिल सूच है a force experienced by unit positive charge खाली unit charge नहीं unit positive charge तो अहिया suppose आँ point पर हूँ positive charge मुकू क्यो positive charge unit positive charge तो कई direction मा भाग से ripple था से तो क्यो भाग यो दूर आँ point पर मुकू तो तो आम ripple था से आँ point पर मुकू तो अहिया क्याग ripple था से अहिया मुकू तो आम ripple था से तो radially outward means आ सेंटर छे एन रेडियली बतला बदीज डायरेक्षन मां outward इलेक्ट्रिक फिल माली तमने तो पर positive source charge electric field is radially outward खाली radially पन नहीं लगवानू और खाली outward पन नहीं लगवानू फरिती radially outwards अन्ने हवे सपोज हुँ source charge माइनस क्यों लव तो हवे आहिया मुको फरिती unit positive charge हवे positive charge ने negative charge सो कर साई attract so field will be in this direction आहिया मुको तो आहिया मुको तो आ direction मां आहिया मुको तो आ direction मां तो कोई पन पॉइंट पर जो तमने unit positive charge मुको तो direction के भी ऐसे inverse अने radially तो यह थाईगियो आपड़ा point नंबर 3 हवे point नंबर 4 के electric field ए distance ना square ना inversely proportional हाशे right e is proportional to 1 upon r square तो एक चे आपड़ point नंबर 4 के if you double the distance electric field intensity will fall by 4 times if you triple the distance electric field intensity will fall by 9 times तो e is inversely proportional to r square हवे जो तमने e versus r नो graph पूछे तो आओ कई graph आऊशे y axis पर सू लिदो आपड़े e और x axis उपर लिदो आपड़े r तो as you increase the r e will fall तो one more question माटे आने याद राखवानू हवे point नंबर 3 और 4 ने combine करीने question पूछू कि draw the electric field vectors for positive and negative point charges तो पहला आ diagram consider करो कि आपड़ी पास एक positive point charge छे हवे electric field के भी radially outward के inward तो positive charge माटे radially outward तो बद्दी लाइस outward जती देखाई छे हाँ बीजी एक वाद बद्दा एरो नी length same न थी बद्दा एरो नी length same रहे शे नई length के भी थाई? डीक्रीस था थी जाई? वाई? बिकॉज एज एज यू गो अवे electric field intensity falls हवे vector chapter मा आपड़ जोए लू के length of the arrow shows the magnitude तो जो magnitude decrease था तो जाई? तो length of the vector पन डीक्रीस था भी जोई है तो जो as you go away from the charge length of the arrow decreases here also as you go away length of the vector decreases तो आ था ही गया electric field vectors for positive point charge similarly for negative point charge directions will be radially inward अने again as you go away length will keep on decreasing तो आ एग्जाम्पल ने खास करीने notebook मा लग जो what is the question? draw the electric field vectors for positive and negative point charges तो बीजे आपने minor points discuss करी लईए के E is the vector quantity तो ये जो आपने जो यूज के E vector is equal to F vector upon Q अने E नी पन डाइरेक्शन हती ने radially inward, radially outward तो electric field के भी quantity शे vector quantity अब जो quantity होई तो most of the time एना unit ने dimension पराँ आशे तो unit ने थाशे Newton पर कुलम Y E is equal to F upon Q तो F नो unit शू Newton Q नो unit शू कुलम पच्छी next chapter मा आपने जो शू another unit which is volt per meter this one volt per meter अत्यारे आनू tension लेवानी जरूर नथी अत्यारे आपनू याज राखो what is the unit of electric field that is Newton पर कुलम अने dimensions will be M1, L1, T-3 A-1 this one is again your homework homework मा तमारे प्रू करवानू छे के dimension of electric field is M1, L1, T-3 A-1 अने class नूमबर वन मा पन में homework आपेलू कर्यू के नहीं सू हातू K अने epsilon naught ना dimension अने unit डिराइव करवाना हता हावे आथ है जो आजनू homework तो बस ताट सिट पर तोडे आजनू class पूरो